Hello दोस्तों, नमस्ते, स्वागत है आपका tejasva chandel यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में मैं एक बहुत ही खास एंड स्पेशल प्रोडक्ट का रिव्यू करूंगा, जो है wow skin science का vitamin c serum, which comes with 20% of vitamin C along with hyaluronic acid and इसके साथ ही इसमें हेजल एक्सट्रैक्ट भी पड़ा हुआ है। तो मैं आपको बताऊंगा कि ये आपकी स्किन टाइप के लिए सही है कि नहीं, इसे आपको कब यूज़ करना है, कब नहीं करना है, कैसे यूज़ करना है और कौन-कौन यूज़ कर सकता है इसे। तो सारी जानकारी आपको मिलने वाली है आज इस वीडियो में। बने रहिए मेरे साथ, क्योंकि मैं आपके लिए fitness and lifestyle related videos her week लेके आता रहता हूँ। सो आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा यार तो कर लो। सो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो, आइए। तो दोस्तों wow skin science का ये थर्टी एम एल का पैक आपको अमेजोन पे फोर एटी नाइन रुपीज़ का फिलहाल मिल जाएगा। जब मैंने ऑर्डर करा था तो सिक्स नाइन्टी नाइन समथिंग का कुछ था, लेकिन अमेजोन ने अभी इसके प्राइस डाउन करे हैं। पैकेजिंग की बात करूँ तो एक कार्डबोर्ड, ब्राउन कलर के कार्डबोर्ड में आपको देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर से ऐसी ब्राउन कलर की आपको बॉटल देखने को मिलती है। रीजन बता देता हूँ, क्योंकि जो विटामिन सी होता है वो सनलाइट के साथ रिएक्ट कर जाता है, इसलिए वो जल्दी खराब हो जाता है। इसलिए हमें इस तरह की बॉटल्स ही देखने को मिलती है विटामिन सी की किसी भी सीरम को। अब सीरम क्या होता है दोस्तों, सीरम आपकी जो लेयर होती है आपकी स्किन की, उसको पेनिट्रेट करके अंदर से ग्लोइंग इफेक्ट देता है आप। सो ये एक तरह से अंदर तक जाता है, पेनिट्रेट करता है आपकी स्किन के और वहां से आपको इफेक्ट्स देना शुरू करता है। तो विटामिन सी इसमें 20% पड़ा है, which is very decent amount. इसके अलावा ये आपके स्किन पे ग्लो लाता है, आपके चेहरे की झाइयाँ, रिंकल्स, आपके पिंपल के आफ्टर पिंपल स्पॉट जो काले काले रह जाते हैं उनको कम करने में आपकी मदद करता है। इसके साथ ही आपके डार्क सर्कल्स को रिमूव करने में आपकी कुछ हद तक मदद करता है। जादू की छड़ी तो कोई है नहीं, लेकिन आपकी मदद करता है जरूर। सो 20% इसमें पड़ा है विटामिन सी और इसके साथ इसमें पड़ा है दोस्तों hyaluronic acid. Hyaluronic acid acid होता है दोस्तों, तो वो क्या काम करता है दोस्तों, आपकी स्किन के लेयर्स के अंदर तक जाकर आपकी स्किन का जो नेचुरल मॉइस्चर होता है उसे लॉक करने में आपकी स्किन की मदद करता है। अक्सर विंटर्स में हमारी जो स्किन का नेचुरल मॉइस्चर निकल जाता है, इसलिए हमें मॉइस्चराइजर लगाना पड़ता है। तो हाइलोरॉनिक एसिड जब आपकी स्किन में जाता है, वो आपके स्किन का जो नेचुरल मॉइस्चर है वो निकलने नहीं देता, वही लॉक कर देता है, तो आपकी स्किन ग्लो करती है, प्लम्प लगती है। इसके साथ ही इसे पड़ा है हेजल एक्सट्रैक्ट। दोस्तों हेजल एक्सट्रैक्ट आपके पिंपल जिसमें आपने देखा होगा सीबम निकलता है, व्हाइट कलर का पस टाइप का होता है, उसे बनने से रोकता है, आपकी स्किन की जितनी भी डर्ट होती है उसे निकालता है, एक्सफोलिएटिंग का काम करता है। इसके साथ ही आफ्टर पिंपल जो आपके मार्क्स रह जाते हैं उसको भी सही करने में हेजल एक्सट्रैक्ट कुछ हद तक काम करता है because of it anti inflammatory properties. So ये तीन इसके हैं मेन इंग्रीडियंट्स दोस्तों। और दोस्तों विटामिन सी का एक काम ये भी होता है कि आपकी स्किन से ना नेचुरल ग्लो को बरकरार रखना। अक्सर क्या होता है ना, पॉल्यूशन के कारण हमारा जो नेचुरल ग्लो होता है वो फेड आउट होने लगता है। सो विटामिन सी यही काम करता है, एक एक्सफोलिएटिंग का काम करता है और एक एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होने के कारण ये पिंपल, आने वाले पिंपल्स को भी रोकता है। So it's a very good thing. और अब मैं आपको फटाफट से बताता हूँ कि किस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी रहती है, कितना अमाउंट लेना है ये भी बता देता हूँ दोस्तों। आपको लेना है इतना अमाउंट, 1 2।
ये सिर्फ मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको थोड़ा ज़्यादा लेना है और कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की आपको देखने को मिल जाएगी। ये देखिए कितना आराम से स्प्रेड हो रहा है, कोई भी रेसिड्यू नहीं छोड़ रहा मेरे हाथ पे। और इस तरह से आप इसे स्प्रेड कर सकते हैं। स्मेल की बात करूं तो काफ़ी एरोमेटिक स्मेल है, विटामिन सी की ऑफकोर्स स्मेल आ रही है इसमें से एंड हाइलुरोनिक एसिड की स्मेल आ रही है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको इसे कब यूज़ करना है, कब यूज़ नहीं करना। कंपनी के हिसाब से आपको इसे दो बार यूज़ करना है, कंपनी ऐसा कह रही है, लेकिन मैं पर्सनली कहता हूँ कि आपको इसे सिर्फ रात के वक्त यूज़ करो फॉर बेटर रिजल्ट। बिकॉज रात का मैं रीज़न इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि रात को आप सिर्फ सोते हैं, इसे लगा के सोने का आपको, और उसके बाद आपकी जो रिपेयरिंग का काम है वो रात में ज़्यादा अच्छा होता है as compare to day. And secondly day time में विटामिन सी रिएक्ट कर जाता है। मैंने जैसे पहले ही बताया कि विटामिन सी बहुत जल्दी खराब होता है, तो आप खुद ही सोचिए कि विटामिन सी लगा के आप डायरेक्ट सनलाइट में जाएंगे तो आपकी स्किन का क्या होगा। सो दोस्तों ये जो प्रोडक्ट है ये है डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड और ना ही इसमें आपको कोई सिलिकॉन, पैराबेन और मिनरल ऑयल देखने को मिलेगा। देखने को मिलेगा तो आपको सिर्फ और सिर्फ विटामिन सी की 20% कॉन्सेंट्रेशन, इसके साथ ही हाइलुरोनिक एसिड एंड आपको मिलेगी हेजल एक्सट्रैक्ट की खुशबू अलॉन्ग विद उसकी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज। और दोस्तों अब मैं बात कर लेता हूँ कि किसको लगाना चाहिए। 16 साल से ऊपर के किसी भी बच्चे को कोई भी आदमी या औरत लगा सकता है इसे, बशर्ते वो सही टाइम पे लगाए और सही अमाउंट लगाए। सही अमाउंट भी मैंने दिखा दी, सही टाइम भी आपको बता दिया। सो अगर आपको ये प्रोडक्ट खरीदना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मेरा काम था सिर्फ आपको बताना, लेना ना लेना आपका काम है। अगर आपको नहीं लेना कोई प्रोडक्ट, अगर आपके बजट में नहीं आ रहा तो चिंता मत करिए, आगे आने वाली वीडियो में आपको मैं ये भी बताऊंगा कि आप घर पे बैठे बैठे विटामिन सी कैसे बना सकते हैं अपने खुद का। सो फिलहाल के लिए अगर आपको ये प्रोडक्ट चाहिए, बहुत ही वैसे अच्छा प्रोडक्ट है, मैं खुद यूज कर रहा हूँ, तो आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, go check it out. So उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा प्रोडक्ट का रिव्यू पसंद आया होगा। If you like this video do give a thumbs up and leave a comment if you have any. मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and I see you in the next video. Bye guys.